हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इसमें कमर कसली है इसी कड़ी में कॉंग्रेस राश्ट्री अध्यक्ष राहुल गांधी एक दिवसिये दोरे पर जैपूर आ रही है यहां राहुल गांधी एक रोट शो करेंगे उसके बाद रामलीला मैदान में सभा को भी संबोधित करेंगे शुक्रवार को इस संबंध में SPJ और जैपूर पिलीस ने एरपोर्ट से लेकर रामलीला मैदान तक राहुल के आने के मार्क पर रिहर्सल किया राहुल की सभा को लेकर अशोक गहलोट और डॉक्तर सीपी जोशी समेट अन्यबड़े नेता जैपूर पहुँच गए है प्रदेश कॉंग्रेस राहुल गांधी की सभा को एतिहासिक बनाने के लिए तैयारिया जोड शोर से चल रही है राहुल गांधी के रोड शोर के लिए स्पेशल बस भी जैपूर पहुँच चुकी है डिल्ली से आई बस को SPJ की सुरक्षा घेरे में जैपूर लाया गया राहुल गांधी इसी बस में सभार होकर रोड शो करेंगे और इस दौरान सचिन पाइलिट अशोक गहलोट, CP जोशी पांडे और डूडी सहिद कई वरिष्ट कौहरिस में ताभी साथ होंगे बता दे कि इसी बस में सभार होकर राहुल गांधी ने गुजरात और करनातक विधान सभा चुनाव के प्रचार भी किये थे इस स्पेशल बस में एसी और लिफ्ट साइट कई सुविधायल उपलब्ध है राहुल गांधी का रोजशो तेरा किलोमेटर का रहेगा और तीन घंटे में पूरा होगा रोजशो के दौरान सबसे आगे बाइकों का काफिला होगा और पीछे अन्मे वाहन चलेंगे राहुल गांधी के जैपुर दौरे को लेकर सुरक्षा के भी करें इंतजाम किये गए है राहुल गांधी के दौरे के लिए जैपुर पुलीस ने शुक्रवार को रहर्सल किया राहुल गांधी शिनिवार को बारा बजे जैपुर एरपोर्ट पहुँचेंगे आगे की खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ देखो जागरो बनो जागरो